प्रत्मी बंदन है सुखकारी श्री गनेश सब को अपकारे शिवगारा के लाडले प्यारे समने हो के राज दुलारे कारज जब भी कोई होता सबसे पहले सुमिरन होता ऐसा ही वरदान है पाया नाम तभी इस जग में चाया दन पति पूजन पहले कर लो शीश नवा कर बंदन कर लो सब की जोली भर जाएगी सारे पेड़िया तर जाएगी क्यों कर पूजन पहले होता इसकी कथा भी तुम ही सुनाओ क्या है माहातम में बत लाओं शिवगे वर की बात बताओं शीगनेश का ध्यान धरू करो देव कल्यान चरन शरन में बेठे कर जपता तुम्हारा नाम जे जे गौरा मा के लाई भगतो दीव बड़ी है कमार शिवने तब वरदान ये दीन हां मंगल और उपकार है कीनों तब से गणपती पोजे जातें देवों के ये देव कहातें इनका बंदल मंगल कारी जन जन को है ये उपकारी रिधी से दिके ये दाता जो भी सुमिरन मन से करता खुशियों से वो जोलियां भरता पश्ट से धिना मने दिके दाता सब के ये है भागय विदाता दीनन के ये है हितकारी महिमा भारी लीना र्यारी कथा है गणपते की न्यारे जिन तो पूझे दुनिया सारी प्रथम पूझे ये आप हो ओ गारा के लार मुक्ट सजा है शीश पर दिलक लगा है भाग बोलो जे जे श्री गडिश गोरा जब अस्तिनान रचाती तब एक मुश्किल नहीं सदाती शीव तब लो जे श्री गडिश अंदर आ जाती है प्रड़ेनी मंत्रण लेकर आते तब गोरा ने देखा भाला एक उपाय तब ऐसा निकाला उस दिन जब असनान रचाया अपने मेल से पुतला बनाया पुतले को दर पे बिठला की सारी बाती तब समझा की अंदर ना आई कोई समझाया उसी द्वार पे कह बिठलाया उस पुतले नी आग्या निभाई रक्षक बनकी की अगवाई शंकर तब वह कोद में आये रोश में बालक पर चिलाये बालक ने समझा दिया माता कर असनान बाद में थोड़ा आये किरपा कर शिरिमान मन में बसते श्रीगड़े सब की खाते खष्ट कलेश शंकर को ये समझ ना आया क्रोध में तब तिरशूल उठाया बालक की गरदन पर मारा नर से उसका शीश उतारा शोर सुना जब ये गौराने पुत्र को देखा जब गोरा ने पारबती तब प्रोध में आई शिव बोले पर ही चिलाई ना थी तुमने क्या कर डाला अपने लालक मार है डाला मुझे को था प्राणों से प्यारा ये भी था एक पुत्र तुमारा जिसको मेल सी मैंने बनाया रक्षक बना के था विठलाया शोक हो आभारी शंकर को दुकने तब घेरा शंकर को शोक था छाया तब वहा शंकर हुए आधी चेहरे पे बायूसी थी बाहा मैन सीनी जे जे गौरा मा के लाल भगतो दीव बड़ी है कमाल गौरा के ब्याकुल थी ने न रुकता नहीं था उनका रोना शिव ने था तब धैर बनाया सब देवों को तब समझाया शीश काट मानव काला बालक को जीवित करवा देवी ने तब बन में खोजा आनुश शीश पही ना देखा हाथ लगी थी बस ही निराशा दिखती नहीं थी कहीं भी आशा तभी दूर से उन्हों ने देखा लतनी का एक शीशो था सोता जिसकी मा थी नीद में सोई देख रहा ना उनको कोई देवी ने तब शिशो थाया शीश काट दढ़ पत को लगाया शीश जुडा जीवन मिला देवत सब है राथ रूप देख कर लाले का गोरा थी परिशुआ शीवनी तब कारण समझाया मा रोशीश कही ना पाया कम ना हो जीवन की दूरे इसलिए ये थी मजबूरे हो गया जीवत लाल तुमारा तुमको जो प्राणों से प्यारा बन शाले और ग्यानी होगा ऐसा ये वरदानी होगा नाम है इसका मंगल कारी शोभाज इसकी होगी नारी देता हूँ अरदान में इसको जग पूजेगा गोरा इसको जो भी इसका नाम जबेगा बिगडा हुआ सब काम बनेगा देवों का सरताज ये होगा उजन बिन शुबताज ना होगा जग पूजेगा लाल को शिव ने दिया वरदान महिमा परंपर है होंगी फूरन कार जे जे गोरा मां के लाल बगतो दीव बड़ी है कमाल तब से जग में होती पूजा इनके जैसा दीव ना दोजा सकल मनोरत पूरे होते इनके बिना शुबता मना होते किरती है मुसे की सवारी शोभा इनकी लगती प्यारी मोदक भोग इने है भाता के सरतिलत है इन पे सुहाता ज्यान ध्यान के यही विधाता पालन हारे सब के दाता अश्ट से धिनवन धिदेते हैं दुखडे सारे हर लेते हैं जो जिन इनकी सेवा करता जग में वह भव सागर करता आओ भगतो मन सिमना लो जीवन अपना सफल बना लो गोरा नाल गनीश का जो भी धरते ध्याँ यश्वे भव वो पजते पाते हैं सम्माँ मन में बसते श्री गडेश सब के खाटे कश्ट कलेश हश्ट विनायक विश्विनायक विघनों के हर तालम बोदेश श्री गनीश के नाम है सारे गोचते हैं घर घर जैकारे गनीश चतुर्थी परव है आता सब भगतों को बड़ा है भाता सब जन मिल कर ध्यान लगा लो जीवन अपना सफल बनाओ पूरी होती मन अभिलाशा चीतन मन में जगती आशा घर घर में होता है के तन बगती भावना का ये संगम सब जन मिल कर भजन है गाती श्री गनीश घोशी शिनमाती तन मन धन सब करती अरपन सफल है होता सब का जीवन पूजोग जानन देव को बोलो जे श्री गनीश बिगनों कोई हर लेंगे काटी सकल करेश बोलो जे जे श्री गनीश एक दिवस तब ऐसा आया शिवनी ली थी एक परीक्षब सकल लोग जो घूम के आये वह सब से ग्यानी कहलाएं यात्रा कर जो प्रतम रहेगा ग्यानी भल शाली वो होगा कार्ट के यनिवट वचारें लोक ब्रवन की के तैयारी लेकिन गनपत जी नहीं सोचा लोक ब्रवन करके क्या होगा मात पिता की के पर कर मौनां सकल लोक से बढ़ कर समझा भावना उनकी काम है आई जीत परक्षा में तब पाई शिव ने उनकी बात की मानी क्यान की शक्ती थी पहचानी शी गनेश के भावने दे दिया एक विचार मात पिता में बसते हैं सकल लोक संसार जे जे गौरा मा की लाई भगतो दीव बड़ी है कमार मात पिता को दिया था दर कहां था सारे लोक से बढ़ कर सारे तीरत इन में समाएं सेवा कर की सुख मिल जाएं चरणों में है स्वर्ग का द्वारा हरता जीवन का अंधियारा मात पिता की कर जो सेवा उसने पूझे सारे देवा जीवन का सब सुख मिलता है खुश्यों का अपवन खिलता है तुम भी भगतों बोल न जाना मात पिता को नहीं सताना मात पिता को जिसने रोलाया उसने कभी भी सुख ना पाया सच्चा तीरत नाम यही है इनसे बढ़ कर कोई नहीं है मात पिता की चरणों में बसते चारो धाम दिल से कभी बोला ना ना मात पिता का ना मन्ज में बसते श्री गडेश सब के खाटे खश्ट कलेश बने प्रभु तब क्याने के दाता वो धी दाता भागे विदाता देमोने भी शीश नवाया मिलकर सबने बन्दन गाया अपनी रस ना कर लो पावन नाम चपो इनका मन भावन इनको सिमरो साज सबेरे संकट गट जाएंगे तेरे भगतों की जो है सुख करता मंगल खारी दुख की हरता महिमाईन की जिसने गाये अश्ट से दिनम निधीर पाये जो भी इनका नाम धियाता जग में सारे सुख वो पाता महिमाईन गणपति जी की गालों सारे सुख गणपति से पालों दीन दयाले हैं गुन से भरे सब की तारण हार आप सभी कट जाएंगे बोलो जे जे का बोलो जे जे श्री गणपति जो भी इनकी महिमागाता रेते सिद्धी और लक्ष्मी पाता सुख सिख जाने ये भर देती बिन कृपा कोई यश्वा पाता सब मंगल के ये ही दाता सब के ऐसे ये सुख दाता भगतों को है ये उपकारी देव सभी जाते वलिहारी जगत है निकी करता पोजा मनों कामना पूरण करते सब भगतों की जोलियां भरते हाओ इनका बंदन गाओ श्री जर्णों में शीश नवाओ नहिमाल खीश गनेश की दियो प्रभूने ग्याओ भिगने शर की किर्पा से पूरन हो गयता मन में बढ़ते श्री गडेश सबके खाटे कश्क कलेश